आप सब्सक्राइब जॉब मुझे यहां पर बेस्ट लगी गोवर्मेंट जॉब है पर्मेंट है और बेस्ट दिखाता है आपको और सबसे बड़ी चीज क्या है भाई सब्सक्राइब बस मुझे आप जो पढ़ते रहे हो वही लगा तो फिर मैंने का चलो आपको रिक्मेंट कर देते हैं तो फिर चलते हैं यहां पर तो सबसे पहले नमबर जो रिक्रुट्मेंट आई है वह कौन सी है वह का बीए से अप में है बीए सब हैट कॉंस टेबल का और यह बाई रेड सब्सक्राइब यहां पर जो मैंने नोटिफिकेशन पढ़ा मैंने जॉब तो नहीं की लेकिन यह मुझे जरूर लगा पढ़कर के कि सेलेक्शन प्रोसस्स तेक करके स्लेबस तेक करके और विसेकली स्लेबस वो है जो आपके लेवल का जिसे आप पढ़कर के लाइक जो अगर सीस्टी केरिगरी तो फीस अपका लगेगा जीरो अगर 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 जन्रलोबी सीडवली से हो तो फीस लगेगा दोस्तुरुपै कि फॉर्म फिलिंग रिस्टार्ट हो चुका है बीस तरीक से और एक मीने पूरे-पूरे हैं आप सभी के पास वहां को फिलकर निकले उसके अगर मैं बात कर लेता हूं एज का तो देखो 18-25 साने आप बहुत सारे आपने साहसे होगे एज जो के लिए इसके लिए लिए अगर पोस्ट की बात कर लेता है टोटल पोस्ट भी भाई सब कम नहीं है 312 पोस्ट है आलो और इंडिया आप काफी होती है ठीक है बेस से बेट कॉंस्टोबल आरो आरेम रिक्रिट्मेंट 2000 अमदब थर्टीन हंडेट टर्ल पोस्ट ओके है एक कॉंस्टेबल डेडियो ऑपरेटर आरो के लिए जो पोस्ट है ने उसे बैसी पोस्ट है इसमें अगर आपका क्वालिफिकेशन की बात कर लेते हैं तो क्या क्या चाहिए वह देखते हैं देखो आपका टेन प्लस टूपाट चलो मैं आपको डॉक्यमेंट हो आप मुझे कॉमेंट सेक्शन में बता सकते हो तो मैं जरूर बता दोगा बाकी मैं इसका नोटिफिकेशन आपको टेलिग्राम पे शेयर कर दूगा अगर एक बात और बताता हूं तब तक आप सभी के लिए चलो मैं पहले से डाउनलोड हो जाने देता हूं फिर आंगे बढ़ते हैं और बाते करते हैं कि गौवर्मेंट ऑप इंडिया डाइक रिक्विट्मेंट पॉर पोस्ट अफिट कॉंस्टेवल डेडियो ऑपरेटर एंड हिट कॉंस्टेवल रेडियो मैं कैनी के लिए पोस्ट है आनल इन अप्लिकेशन की बात मैं आपको डेट बता दि जरूर हो सकती है उसके यहां पर कैटिगरी के वाइस भी आप वेकेंसी देख सकते हो कि कि इतनी वेकेंसी रखी जाएंगे उसके और बीचीजें जो इंपोर्टेंट है वहां पर इसका लेता है आप सबसे पहले आपका रिटेन इंग्जाम की डेट है वह मैं आपको बता पर नोवजे से गेरा बज़े तक और बीचने को आइटिंग सेकेंड सिफ्ट जोगी दोसरे चार्ट परिया अपर बात की गई है ठीक है अचाई यह आरो के पेपर के बारे में है यह आर्म के प्रिपर के बारे में उसका डुप्लीकेट अपको सब्सक्राइब कर देखिए कि अतना डिफीकल्ट होता नहीं है मैं आप सभी को बता दोगा थार्ड फेस्ट अपका मेडिकल इग्जामनीशन होगा फाइनल इसके बाद आपका मेरिट उसमें आ जाएगा मेरे टाप का फाइनल रिजल्ट के बैसे फाइनल इजल्ट फिल्बी प्रिपेर्ड फॉर ऐसी आरो एंड इसी आर्म सिप्रेट लिए दिखो मैं बता दूं इंडियन नैवी डबल ऐससार ऐससार से बहतरीन है भाई बढ़ियां उनसे कम मतलब पहला नमबर तो पर्मनेंट को टोटल 250 मार्क मतब 250 मार्क का टोटल मतब दो हरसो माग का पर होगा पर कोशन है वर टूम नमबर एंड उसके बदब का पचासमेश को डिक्टेशन टेस्ट के मिलेंगे वो मैं आपको बताता हूंगा कैसा टेस्ट होगा उसके आपका जो प्र होगा वहां पर ऐसी आर्म के वाले के लिए तो किवल दोसों मांग का ही पेपर होने वाले एलिद्बिल्टी कंडिशन के बार में पहले हम चीजों को डिस्स करता है है ठीक है तो एकडेमिक सिंपल सी बात में बता देता हूं यहां पर अगर आरो मतलब की आप अगर फॉर्म करना चाहते हो वाले का तो सिंपल से आपको टेन प्लस टू पास होना चाहिए ट्वल्ट पास ओठों फिजिक्स केमेस्ट्री मैट्स में आपके 60% मार्क्स हो आप इस फॉर्म को फिल कर सकते तो उसके बाद दूसरा नमबर यहां पर जरूरी है आप 10 पास हो साथ में आपके अपके आपको टीयाइख को फिल कर सकते हैं आपके पास सर्टिपिकेट होने चाहिए से आरेम के लिए मेकेनिक करके कुछ था ठीक है तो उसके बारे में आपको बोल रखा गया है कि एक तो वही आ जाता है सेम टूसरा यहां पर क्या रखा है कि प्लस आप पास हो किसमें विट फिजिक्स फिजिक्स के साथ में केमेश्टी और मैथमेटिक्स फॉमार रिकर्शने बोर्ड और यॉनिवर्सिटी और इंस्टिट्ट एजरेग्रीगेट 60% मार्क्स पीश्यम सब्जेक्ट बदलब कि 60% मार्क्स आपके इसमें भी होने सब्सक्राइब को यहां पर लिक्सिशन भी मिलेगा अगर फिजिकल स्टेंडर्ड की बात कर लेते हैं तो सिंपल सी बात है हाइट आपका 168 cm होना चाहिए चेस्ट आपका 80 cm होना चाहिए वेट आपके हाइट के अकॉर्डिंग मेजर किया जाएगा फिमल गले मैं आपका 15 सब्सक्राइब के लिए हाइट में आपके छूट रखी गए 165 cm यहां पर उनको देना होगा यहां पर उनका दे रखा है कि इससे ज्यादा उनका एरिया वगरा नहीं होना चेट्र डिफिनेट्ली वह फायदा है आप सब्सक्राइब नोटिफिकेशन टेलिग्रम चनल और एजुकेशन पर मिल जाएगा वन बोर इंपॉर्ट इंग बता देता हूं आप सभी को एरफोर्स नवी कोश्ट गार्ड और किसी भी गुवर्नमेंट एक्जाम के लिए लिए इसके लिए त्यारी करो तो इसके लिए आप यहां पर यहां पर जाकि आप लगा सकते हो प्रे प्रेस एक वन फॉर्टी नाइन बन सेवन्टी रूपीज जिसमें आप आप लाइन मॉक टेस्ट लगा कि जादर जादर लगा सकते हो बक्ति कोई क्यारी हो तो जरूर्ट वह चीज़ें क्लियर की जाएंगे ठीक है आंगे बढ़ते हैं ठीक है आंगे बढ़ते हैं आपर वह तो दे रखा था आपका इलिजबिल्टी फॉर एक सर्विसमें भी नहीं उनके बारें बात नहीं करेंगे मेट अप सेलेक्शन टेस्ट करेंगे फेस फर्स्ट होगा आपका जो रेटनिक चार्मिशन कराएगा कराया जाएगा आपका रिटन पेपर होगा पेपर पैटर कर सकते हैं अच्छे से त्यारी की होगी वह अभी करके आ सकता है ठीक है और इस लोग उस लेवल का नहीं है आता है इसमें वह लाइन फिजिक्स आता है ठीक है अंगे बढ़ते हैं वैसे मैं आपको शेयर कर दूंगा टेलिग्राम पर टेंशन मत लीचेगा मैट आपका सब्सक्राइब कर सकते हैं तो इतना भी नहीं कि आपको अगर फिजिक्स में स्टॉंग हो तो डिफिनेटली के में बिल्कुल बगवास तो नहीं होगे ठीक है पढ़ने में ठीक है तो फिर आप इसलिए कवचीच कवर कर सकते हो तो फोटी मार्क्स का ये भी आएगा और आ 20 मिल्यां कि टोटल हन्डिट कोश्चन होंगे 200 मार्क्स के होंगे और 10 प्लस तू लेवल की होगे जो जीके में मालो आधा 10 नमबर का इंगलीज सोगा 10 नमबर का जीके होगा जीके मैं करें आप इस वाले सेक्षिन पर ज्यादा फोकस नहीं भी करोगा तो भी चलेगा लेक अगर पास होने की बात कर लेते हैं तो लगभा 38 परसेंट जो ले आते हैं जनरल ओवी सी डूबले सो कैटिकरी पास माने जाएंगे तो पास माने जाएंगे ठीक है और यहां पर लिगा है कि एप्रिंट नेक्स फेसल भी रिस्ट्रिक्टें टॉंटीस अच्छा ठीक है तो द इसना होगा फंदर दुने तीस ठीक फंदरसों इन्टू मैं दबलगबग 30,000 कंडिट को यहां पर लो सौट लिस्ट करने वाले हैं सेकंड फेज आपका प्यप्टी होगा प्यप्टी में क्या-क्या चीज़ें करा जाएंगे देखो यहां पर सबसे पहले तो आपका फुट का थिरी चांस मिलेंगे आपको उसका मैं मतलब फीमेल कोई देख रही हो तो मैं आप इदर देख सकते हो आपको यहां पर यहां पर हाई जब आपको साड़े तीन करना होगा तीन चांस इसके लिए भी मिलने वाले अगर आप क्लेर कर ले तो फिर कोई दिक्कती नह होगा उसके देख यह और पढ़ाया जागा यह आपको क्यों क्यों करना होगा यह पीचली कर लोगा यह बढ़िया है मेरे पॉइंट अभी के लिए रिक्रूट मेंट आरा तो आसकर लीज़ेगा कोमें सेक्षिन में अपन रिप्लाइब कर देंगे बगी वीडियों को दू सब्सक्राइब कर सकते हो टेक केर जैहिन और अल दे बेट